Hello friends, OnePlus Nord इसे कैसे Unbrick करना है वो हम इस वीडियो में जानेंगे। सारे स्टेप्स ध्यान से देखिएगा, एक भी स्टेप मिस नहीं होना चाहिए। सबसे पहले आपको OxygenOS firmware को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद इसको आपको एक्सट्रैक्ट ऑल कर देना है। एक्सट्रैक्ट करने के बाद जब आप इसको खोलेंगे तो उसमें आपको MSMDownload Tool नाम से एक फ़ाइल मिलेगी, इसे आपको ओपन कर लेना है। इसका यूज़र टाइप आपको अनदर सेलेक्ट करना है, बाकी यूज़र नेम और पासवर्ड वो ब्लैंक रहने देना है और आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके की एक विंडो खुल जाएगी। अब इसे ध्यान से देख लीजिए क्योंकि आगे का सारा काम इसी विंडो पे हमें करना है। अब नेक्स्ट स्टेप में आपको अपने OnePlus Nord को EDL mode में एंटर कराना होगा। EDL mode में अक्सर कुछ दिक्कतें आती हैं, इसलिए मैं आपको कई मेथड्स बताऊंगा, कोई एक मेथड ही आपको करना है। सबसे इजी मेथड होता है TWRP का। अपने OnePlus Nord को TWRP Recovery में बूट करा दीजिए। उसके बाद आपको रिबूट का एक ऑप्शन दिखेगा, उस पर आपको टैप करना है। उसके बाद आपको EDL पे टैप करना है और आपका फ़ोन जो है EDL mode में चला जाएगा। अगर ये मेथड आपका काम नहीं करता है तो आपको ADB method use करना पड़ेगा। तो सबसे पहले अपने फ़ोन के सेटिंग्स में जाइए, वहाँ सिस्टम में आपको जाना है, सिस्टम के अंदर अबाउट फ़ोन दिखेगा, उसमें जाना है, वहाँ पे बिल्ड नंबर होगा, बिल्ड नंबर पे 7 से 8 बार टैप करेंगे, बैक करके आप देखेंगे आपका डेवलपर ऑप्शन इनेबल हो जाएगा। डेवलपर ऑप्शन के अंदर आपको OEM unlock और USB debugging इन दोनों को इनेबल कर देना है। अब आपको अपने PC पे ADB fastboot को इंस्टॉल करना है। इसके अंदर एक प्लेटफॉर्म टूल फोल्डर होता है, उसके अंदर जाके आपको शिफ्ट दबाए रखना है और राइट क्लिक दबाना है और आपको पावर शेल विंडो खोल लेनी है। पावर शेल विंडो आपकी कुछ इस तरीके की होती है और यहाँ पर आपको जो कमांड दिख रहा है ADB reboot EDL, ये डाल के एंटर करना है। ये मेथड भी अगर काम नहीं करता है तो फास्ट बूट मेथड आप ट्राई कर सकते हैं। सेटिंग्स में जाइए, सिस्टम में जाइए, डेवलपर ऑप्शन में जाइए, वहाँ आपको एडवांस रिबूट दिखेगा। ये स्विच ऑफ होता है, इसको स्विच ऑन कर दीजिए, पावर बटन दबाइए, bootloader पे प्रेस करेंगे तो आपका फ़ोन जो है फास्ट बूट, अ, बोट में चला जाएगा। यहाँ पे आपको फिर से ADB command खोल में आपको ADB reboot EDL command डालना है। अब ये भी काम नहीं करता है तो मैनुअल मेथड आप ट्राई कर सकते हैं। फ़ोन को स्विच ऑफ करिए, PC से कनेक्ट करिए, वॉल्यूम अप और वॉल्यूम डाउन बटन दबाए रखिए। हो सकता है आपका फ़ोन क्रैश डंप मोड में पहुंच जाए, तब आपको वॉल्यूम अप और पावर कीज को 5 से 10 सेकेंड तक दबाए रखना होगा, तो ये मोड एग्जिट हो जाएगा और फिर फ़ोन को ये शट डाउन कर देगा। उसके बाद फिर से यही मेथड करके EDL में एंटर करा दीजिए। तब आप देखेंगे कि जो हमारी स्क्रीन थी वहाँ पे आपको कनेक्टेड का एक कमांड या सिग्नल मिल जाएगा। जब आपका फ़ोन इसमें कनेक्टेड दिखाने लगे तब उसके बाद आपके फ़ोन को Qualcomm H S U S B Q D loader nine double zero eight ये डिटेक्ट होना ही चाहिए। तो ये हम कैसे चेक करेंगे, कंट्रोल पैनल में जाना है, डिवाइस मैनेजर में जाना है और वहाँ देखिए आपको अदर डिवाइस के नीचे दिखेगा। यहाँ पे ये अभी यूएसबी बल्क दिखा रहा है, इसका मतलब ये है कि फ़ोन के ड्राइवर्स सही से इंस्टॉल नहीं है। तो इसको सही करने के दो मेथड हैं, एक ऑटोमेटिक दूसरा मैनुअल। ऑटोमेटिक में आपको Qualcomm H S U S B Q D nine double zero eight driver download कर लेने होंगे, लेकिन ध्यान रखिएगा आपका P C thirty two bit है या सिक्सटी टू फोर बिट है, ये देख के ही डाउनलोड करिएगा। इसको इंस्टॉल कर लीजिएगा और ये प्रॉब्लम सही हो जाएगी। अगर तब भी नहीं सही होती तो मैनुअल मेथड हम ट्राई करेंगे। क्वालकॉम ड्राइवर जिप हमें डाउनलोड करना है, उसे एक्सट्रैक्ट कर देना है, फ़ोन पीसी से कनेक्ट होना चाहिए। उसके बाद जिस तरह से हमने पहले पावर शेल विंडो खोली थी फिर से हम खोलेंगे और यहाँ पे हम कमांड डालेंगे A D B space reboot space E D L, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है कि आपकी ये जो क्यू यू एस बी बल्क है ये दिख रहा होगा, इसमें आपको राइट क्लिक कर देना है और अपडेट ड्राइवर सॉफ्टवेयर आएगा वो आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद browse my computer for driver software आपको यहाँ पे क्लिक करना है और जो हमने ड्राइवर इंस्टॉल डाउनलोड करे थे वो सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। फिर आपको एक प्रॉम्प्ट मैसेज आएगा विंडो की तरफ से कि इन, और उसमें आपको install this driver software anywhere ये सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो आपका इंस्टॉलेशन प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा और अब जो यूएसबी बल्क था वो आपका शो करेगा यूएसबी क्यूडी लोडर। इसका मतलब ये है कि अब हम अनब्रेकिंग प्रोसेस के लिए तैयार हो चुके हैं। अब आपको मेन स्क्रीन पर आना है और आपको स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। एक बात का बहुत ध्यान रखना है कि आपको एसएमटी डाउनलोड मोड की कोई भी सेटिंग टच नहीं करनी है, वरना सारा प्रोसेस खराब हो जाएगा। जैसे ही आप स्टार्ट पे क्लिक करेंगे आपका flashing process start हो जाएगा। जब ये सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाएगा तो ध्यान रखिएगा प्रोग्रेस ऑफ डाउनलोड ये आपका ग्रीन कलर का हो जाएगा और स्टेटस ऑफ कम्युनिकेशन जो है वो दोनों आपके डाउनलोड कंप्लीट दिखाएगा। इतना करने के बाद आपको स्टॉप पे क्लिक कर देना है, फ़ोन को पीसी से डिस्कनेक्ट कर देना है और आपका फ़ोन जो है OnePlus Nord वो सक्सेसफुली Unbrick हो जाएगा। वीडियो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं।